सिच्छक अपनी कक्छा में बच्चों को पढ़ा रहे थी क्लास चल रही थी तभी सिच्छक ने एक विद्यार्थी को उठा कर पूछा बताओ इस धर्ती पर प्यार की निशानी कौन सी है तो उसने कहा सर राम सेतु है सिच्छक ने कहा अरे ओ रसस वाले संगी क्या पागल हो गया है ताज महल की जगा राम सेतु बोल रहा है तभी विद्यार्थी ने नमरता प्रुवक उत्तर दिया माफ कर ना सर आप जैसों पर ये मान सिक्ता थुपी गई होगी पर मैं नहीं मानता जिस ताज महल को बनाने के लिए सारी प्रजा को लगान के नाम पर लूटा गया हो बीस हजार गरीम मजदूरों के हाथ ये कह कर काट दिये गए हो कि ऐसी इमारत फिर दुबारा नहीं बननी चाहिए मुमताच के मरते ही पाँच दिनों के भीतर शह जहां ने जहां अपनी साली मुमताच की बहंद से दूसरी शादी कर ली जिसके हरम में पहले से पांच सो गश्याएं उसकी आयासी के लिए मौजूद है वो क्या प्यार जटाएगा अरे प्यार तो भगवान स्रीराम का माता जानकी के प्रती था जिसकी शक्ती जिसके विश्वास में इतनी ताकत थी कि पत्थर भी पानी पर तैरने लगा इनसान तो क्या पानर भालू गिलहरी तक जिसकी मदद करके खुद को धन्य समझने लगे और सेतू बना दिया उफंते समुदर पर जिसके सहारे स्रीराम लंका पहुँचे और उसी महाबल शाली रावन का बद किया सर मेरे लिए तो राम सेतू ही सच्चे प्रेम की निशानी है बागी आप जो माने जै स्रीराम